शब्द है जिन्हें हम अक्सर इंगलिश में बोलते हैं। इन शब्दों के बारे में हम बच्छपन से सुनते आए हैं पर कभी यह पता नहीं किया कि आखिर में इन्हें हिंदी में क्या कहते हैं। वैसे बहुत से लोग इन चीजों के नाम हिंदी में जानते हैं पर जब इनका हिंदी नाम बोला जाता है तो बहुत से लोगों के मुहम से हसी निकल जाती है खेर आज हम आपको इन चीजों के हिंदी नाम बताने वाले हैं जिनका नाम हम हमेशा इंगलिश में ही लेते हैं बाइल को हिंदी में दूर भाश यंतर कहा जाता है। रिक्षा को हम हमेशा रिक्षा के नाम से ही जानते हैं पर क्या आप इसका हिंदी नाम जानते हो यदी नहीं तो हम आपको बता देते हैं कि रिक्षा को हिंदी में त्री चक्रवाहन कहा जाता है। यह नाम बहुत कम लोगों को मालूम होगा क्यूंकि हमने कभी इनके असली नामों के बारे में पढ़ा भी नहीं होगा रेलगाडी रेलगाडी नाम पने में तो हिंदी लगता है पर आपको बता दूंकि रेलगाडी का नाम हिंदी में लोहपत गामनी हैं यह नाम संस्कृत से लिया गया है। वैसे रेल गाड़ी के असली नाम को बहुत से लोग जानते हैं पर अक्सर वो रेल गाड़ी के नाम से ही रेल को संभोधित करते हैं। टेलेविजन बच्चपन से हम टेलेविजन का नाम बोलते आए हैं पर शायद ही बहुत कम लोगों को पता है कि टेलेविजन का हिंदी में नाम दूर दर्शन हैं यह नाम बहुत कम लोग उप्योग करते हैं Computer, Computer का नाम हमेशा Computer ही लिया जाता है, पर बहुत कम लोग जानते हैं कि Computer का हिंदी में नाम संगरनक हैं, यह नाम बहुत कम लोगों को पता है.